पिछले 200 सालों में stock market ने सभी एसेट्स जैसे बॉन्ड्स, गोल्ड और रियल एस्टेट इन सब के कंपैरिजन में डबल से ज्यादा रिटर्न्स दिया है। और ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ, professor of finance at Wharton School of University of Pennsylvania and Stocks for Long Run book के ऑथर मिस्टर Jeremy Siegel का ये कहना है, वो भी 200 साल के डेटा के साथ कि लॉन्ग रन में stock market सबसे बढ़िया परफॉर्म करता है बाकी सभी एसेट्स से, और जो व्यक्ति इस कॉन्सेप्ट को समझ जाएगा वो बाकी सभी लोगों से जल्दी अमीर भी बनेगा। आज मैं आपके साथ डिटेल समरी शेयर करने जा रहा हूं Stocks For Long Run book का, जिसके ऑथर हैं Jeremy Siegel. तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए बुक की समरी शुरू करते हैं। 1929 में एक जर्नलिस्ट थे जिनका नाम था सैमुअल क्रोथर। उन्होंने एक इंटरव्यू किया जॉन रैस्कॉप के साथ, जो उस वक्त सीनियर फाइनेंशियल एग्जीक्यूटिव थे जनरल मोटर्स कंपनी के। उस इंटरव्यू का मेन गोल ये था कि कैसे एक एवरेज व्यक्ति भी अमीर बन सकता है, और जो भी जॉन रैस्कॉप ने बताया उस इंटरव्यूअर ने एक जर्नल में उसे पब्लिश कर दिया जिसे लाखों लोगों ने पढ़ा। उस इंटरव्यू में जॉन रैस्कॉप ने यह कहा कि अमेरिका में एक बहुत ही बड़ा इंडस्ट्रियल एक्सपेंशन होने वाला है, तो जो व्यक्ति सिर्फ पंद्रह डॉलर्स यानी बारह सौ रुपए हर महीने इन्वेस्ट करेगा वो बीस साल के बाद अस्सी हजार डॉलर्स का मालिक होगा, यानी साठ लाख रुपए का पोर्टफोलियो बन चुका होगा, जिसका ये मतलब है कि हर साल ऑन एन एवरेज चौबीस परसेंट का एनुअल रिटर्न्स मिलने वाला था नेक्स्ट बीस सालों में। तो कुछ ही दिनों बाद डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज, जो यूएस की इंडेक्स फंड है, जैसे इंडिया में सेंसेक्स और निफ्टी है, तो डाउ जोन्स ने अपना ऑल टाइम हाई अचीव किया करीब 381 पॉइंट्स का। पर ठीक सात हफ्तों बाद यूएस का stock market कंप्लीटली क्रैश हो गया और नेक्स्ट चौंतीस महीनों तक यूएस stock market का सबसे भयानक दौर गया और लाखों लोगों ने अपना वेल्थ गवा दिया और हजारों लोगों ने सुसाइड भी किया। तो सभी मार्केट एक्सपर्ट ने जॉन रैस्कॉप का मजाक बनाया और साथ ही साथ उसे ही जिम्मेदार ठहराया, क्योंकि उन्होंने ही लोगों को मोटिवेट किया था तब इन्वेस्टमेंट करने के लिए जब यूएस stock market अपने ऑल टाइम हाई पर था, जिस कारण लोगों ने स्टॉक्स बहुत ही महंगे प्राइस पर खरीदा था। पर ऑथर कहते हैं कि जितना जॉन रैस्कॉप को लोगों ने ब्लेम किया है उतना वो डिजर्व नहीं करते हैं, क्योंकि जब से उन्होंने इंटरव्यू दिया उसके 20 साल तक जिन लोगों ने भी उनका बात माना, यानी पंद्रह डॉलर्स हर महीने इन्वेस्ट किया, उनका पोर्टफोलियो करीब नौ हजार डॉलर्स तक ग्रो हो चुका था, यानी करीब साढ़े सात लाख रुपए। भले ही एनुअल रिटर्न्स कम था पर फिर भी बॉन्ड से डबल एनुअल रिटर्न्स था। अगर किसी व्यक्ति ने 30 सालों के लिए जॉन रैस्कॉप को फॉलो किया होता तो उसका पोर्टफोलियो की वैल्यू साठ हजार डॉलर्स होती, यानी ऑन एन एवरेज 12.72% का एनुअल रिटर्न्स। और ये रिटर्न्स यूएस बॉन्ड के रिटर्न से आठ गुना ज्यादा था, वहीं यूएस के ट्रेजरी बिल से नौ गुना ज्यादा। भले ही अस्सी हजार डॉलर्स नहीं बने, पर एटलीस्ट जिन लोगों ने भी जॉन रास्कॉप की बात मानी, उन सभी ने बाकी एसेट से ज्यादा रिटर्न्स कमाया और जिन लोगों ने पैसे सिर्फ सेव किए उन सभी को नेगेटिव रिटर्न्स मिला इन्फ्लेशन की वजह से। तो ऑथर हमें यह समझाने की कोशिश करते हैं जॉन रैस्कॉप की केस स्टडी से कि भले ही बुल मार्केट हो या बेयर मार्केट हो, उस दौरान कुछ लोगों को बहुत प्रॉफिट होता है तो कुछ लोगों को बहुत नुकसान होता है, पर जो व्यक्ति पेशेंस के साथ स्टॉक इन्वेस्टिंग करेगा वो हमेशा सभी लोगों से ज्यादा रिटर्न्स कमाएगा। आप इस 220 साल के डेटा को देखिए, अगर किसी व्यक्ति ने 1801 में एक डॉलर इन्वेस्ट किया होता स्टॉक्स में, बॉन्ड्स में, ट्रेजरी बिल्स में, गोल्ड में एंड यूएस डॉलर्स में, तो 2021 में उनका रिटर्न्स क्या होता? आप देख सकते हैं कि एक डॉलर बढ़कर 2.3 मिलियन डॉलर्स हो गया होता अगर उस व्यक्ति ने स्टॉक्स में इन्वेस्ट किया होता। और बाकी सभी एसेट्स का रिटर्न्स आप देख सकते हैं, बॉन्ड्स का ग्रोथ है 2000 डॉलर्स, बिल्स का 245 डॉलर्स, गोल्ड का सिर्फ 4 डॉलर और यूएस डॉलर्स डेप्रिशिएट होकर सिर्फ 0.043 डॉलर्स हुआ होता। यानी पिछले 220 सालों में यूएस में स्टॉक्स का रिटर्न 6.9% का रहा है और इस दौरान कई सारे मार्केट क्रैशेस आए हैं, वर्ल्ड वॉर हुआ है, ऑयल क्राइसिस हुआ है, टेक बबल क्रैश हुआ है, 2008 का मार्केट क्रैश आया है और लेटेस्ट में कोविड 19 पैंडेमिक भी आया है, पर फिर भी stock market ने लॉन्ग रन में पॉजिटिव रिटर्न्स दिया है बाकी सभी एसेट से। इंडिया के stock market की बात करें तो सेंसेक्स ने करीब 16% का रिटर्न्स दिया है अपनी शुरुआत से लेकर अभी तक, और वहीं निफ्टी 50 ने करीब 15% का रिटर्न्स दिया है। अगर पिछले 20 सालों की बात करें तो इंडियन इक्विटी ने 17.2% का रिटर्न्स दिया है, गोल्ड ने सिर्फ 12% का रिटर्न्स दिया है, रियल स्टेट ने 9% का रिटर्न्स दिया है। तो पहला लेसन इस बुक से यही है कि स्टॉक्स शॉर्ट टर्म में ज्यादा रिस्की दिखते हैं, पर लॉन्ग टर्म में ये ज्यादा बेटर है आपके वेल्थ को बढ़ाने के लिए। दूसरा लेसन है इस बुक का, focus on fundamentals of a company. जब आपने फाइनली डिसाइड कर लिया है कि आपको लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग करनी है, तो अब आपको कंपनीज की फंडामेंटल्स पर फोकस करना है। सिर्फ शेयर प्राइस के बेसिस पर आपको अपना इन्वेस्टिंग डिसीजंस नहीं लेना है। जब भी आप ये वर्ड सुनते हो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी, तो आपको ये समझना होगा ऐसी कंपनी के बारे में बात हो रही है जिसका बिजनेस बहुत अच्छा है। और फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी जब stock market डाउन भी चल रहा होता है तब भी ये अच्छा परफॉर्म करते हैं और उसी टाइम में खराब कंपनीज डूब जाती हैं। फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी के पास इकोनॉमिक मोट रहता है, यानी कॉम्पिटिटिव एडवांटेज, जिससे वो कंपनी अपने कॉम्पिटिशन से बेटर परफॉर्म करती है। तीन सिंपल पैरामीटर्स है जो ऑथर ने शेयर किया है। Number one, capital and debt, यानी कंपनी कितना पैसा कमा रही है और कंपनी के ऊपर लोन कितना है। जैसा कि हम सभी को पता है कि कोई भी बिजनेस चलाने के लिए पैसा चाहिए ही होता है। अगर कंपनी के पास पैसा नहीं है तो उसे लोन लेना पड़ता है अपने डेली एक्टिविटीज को रन करने के लिए, और लोन लेने से इंटरेस्ट देना होता है कंपनी को। अगर कंपनी अपने ऊपर लोन पर लोन लिए जा रही है तो ये लॉन्ग टर्म में काफी रिस्की इन्वेस्टमेंट हो सकता है आपके लिए। नंबर टू, मैनेजमेंट क्वालिटी। कंपनी के मैनेजमेंट पर ही कंपनी की ग्रोथ की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, इसीलिए अच्छा मैनेजमेंट बहुत क्रूशियल है। नंबर तीन, प्रॉफिटेबिलिटी। हमेशा याद रखिए कि फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनीज हमेशा एक प्रॉफिटेबल बिजनेस में होती हैं, इसीलिए आपको रिटर्न ऑन इक्विटी रेशियो को देखना होता है, जिसका सिंपल सा मीनिंग है कि शेयर होल्डर के इक्विटी पर कंपनी ने कितना रिटर्न्स कमा कर दिया है। फॉर एग्जाम्पल, एक कंपनी है जिसने 2023 में 100 करोड़ का नेट प्रॉफिट कमाया है और मान लेते हैं कंपनी पर 500 करोड़ का शेयर होल्डर के पैसे लगे हुए हैं। आरओई का फॉर्मूला होता है net profit divided by share holders equity, यानी 100 करोड़ divided by 500 crore equals to 20%, यानी रिटर्न ऑन इक्विटी निकला 20% का। इसी के साथ साथ आपको उस कंपनी का लास्ट पांच साल का सीएजीआर भी चेक करना है, यानी कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रिटर्न्स। इससे भी आपको आइडिया मिल जाएगा कि कंपनी फंडामेंटली कैसी है। चलिए एक एग्जांपल लेते हैं ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज लिमिटेड शेयर का। ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज कंपनी एक फूड कंपनी है जो मैन्युफैक्चर करती है बिस्किट्स, केक्स, ब्रेड्स और भी दूसरे आइटम्स जो इंडिया के हर घर में यूज होते हैं। आपने चाय के साथ मैरीगोल्ड बिस्किट जरूर खाई होगी लाइफ में कभी ना कभी, तो मैरीगोल्ड बिस्किट भी ब्रिटानिया कंपनी का ही प्रोडक्ट है। ये पिछले चार साल का फाइनेंशियल्स है ब्रिटानिया का। आप देख सकते हैं कि इनका रेवेन्यू 2020 में था 11,800 करोड़, 2021 में ये बढ़कर हुआ 13,400 करोड़, फिर 2022 में ये बढ़कर हुआ 14,300 करोड़ और 2023 में करीब इनका रेवेन्यू था 16,800 करोड़ का। अगर आप इनका नेट इनकम पर फोकस करें तो 2020 में था ये 1400 करोड़, 2021 में ये बढ़कर हुआ 1800 करोड़, 2022 में ये कम हो गया था 1500 करोड़ पे और 2023 में ये बढ़कर हुआ 2300 करोड़ का नेट प्रॉफिट। पिछले पांच सालों में इस शेयर ने 70% का रिटर्न्स दिया है और पांच साल का सीएजीआर करीब 11% का रहा है। आप देख सकते हैं ब्रिटानिया का पी रेशियो है 50.93, यानी शेयर होल्डर पचास रुपए देने के लिए रेडी है ब्रिटानिया के एक रुपए के प्रॉफिट के लिए, और इंडस्ट्री पी रेशियो है 55.13। रिटर्न ऑन इक्विटी है 78.36% का। ये बिल्कुल भी स्टॉक रिकमेंडेशन नहीं है, ये मैंने बस एग्जाम्पल के लिए आपको समझाया है। तो आप भी जब कोई कंपनी को सिलेक्ट करते हैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए तो हमेशा उनके फंडामेंटल्स को जरूर चेक कीजिए और उसके कंपटीशन के साथ उसे जरूर कंपेयर करें। और यही है लेसन नंबर टू जो मैंने सीखा है इस बुक से। लेसन नंबर थ्री है investing strategy for long term, यानी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए जब आप stock market में एंटर होते हो। नंबर एक, having a long term perspective. आपको अपने अंदर जो इमोशंस है बार बार खरीदने और बेचने की शॉर्ट टर्म मूवमेंट का फायदा उठाने के लिए, वो आपको छोड़ना पड़ेगा और लोगों के टिप पर आपको इन्वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करना है। नंबर टू, रेगुलर इन्वेस्टिंग। आपको जितना हो सके उतना रेगुलर इन्वेस्ट करना है और जो dollar cost averaging investing method है उसे भी यूज करना है। इसमें मान लेते हैं कि आपको कोई शेयर अभी हंड्रेड रुपीज का बिक रहा है और आपने एक शेयर को खरीद लिया है। अब छह महीने बाद उस शेयर का प्राइस थोड़ा कम हो जाता है, यानी करीब अस्सी रुपए में बिक रहा है, तो आपने एक और शेयर खरीद लिया। अब फिर से दो महीने बाद ये शेयर एक सौ रुपए का बिक रहा है और आपने एक और शेयर खरीद लिया, तो आपके पास अभी तीन शेयर हैं जिनकी एवरेज कॉस्ट है 100 प्लस 80 प्लस 120 डिवाइडेड बाई 3 यानी 100 रुपीज पर शेयर। तो जब आप रेगुलर इन्वेस्ट करते हैं तो आपको डॉलर कॉस्ट एवरेजिंग का भी फायदा मिलता है और इसी मेथड के कारण मार्केट वोलेटिलिटी का इफेक्ट कम होता है आपके पोर्टफोलियो पर। Number three, know your risk tolerance. सबसे पहले अपना रिस्क टॉलरेंस समझना पड़ेगा आपको, यानी आप कितना कैपिटल लूज करने के लिए रेडी हैं उसके अकॉर्डिंग ही अपना इन्वेस्टमेंट प्लान बनाइए। अगर आप अभी यंग हैं तो आप ग्रोथ स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं जहां रिस्क भी ज्यादा होता है, पर अगर आपकी एज 50 प्लस है तो आपको बहुत ही कंजर्वेटिव इन्वेस्टिंग करनी है, यानी कम रिस्क और स्टेबल स्टॉक्स में आपको इन्वेस्ट करना है जैसे कि एफएमसीजी। पर साथ ही साथ ऑथर ये रिकमेंड करते हैं कि आपको इंडेक्स फंड या ईटीएफ्स जिसे एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स कहते हैं उसमें भी आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि इसमें आपका रिस्क कम हो जाता है इंडिविजुअल स्टॉक्स के कंपैरिजन में, क्योंकि आप एक बार में ही पूरे बास्केट ऑफ स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो स्टॉक्स के साथ साथ आप इंडेक्स फंड या ईटीएफ्स में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, ये डाइवर्सिफिकेशन के लिए बहुत अच्छा है। चौथा लेसन है इस बुक का कंपाउंडिंग एंड डिविडेंड्स। डिविडेंड्स यानी जब कंपनी अपने प्रॉफिट का कुछ पोर्शन अपने शेयर होल्डर के साथ शेयर करती है जो डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में आता है उसे डिविडेंड कहते हैं। जैसे रिलायंस इंडस्ट्री ने लास्ट ईयर नौ रुपए पर शेयर का डिविडेंड दिया था, यानी अगर आपके पास रिलायंस इंडस्ट्रीज का हंड्रेड शेयर्स होता तो आपको नौ सौ रुपए मिलते आपके बैंक अकाउंट में। पर इस बुक में यह दिखाया गया है कि आपकी ग्रोथ की पोटेंशियल बढ़ जाती है जब आप डिविडेंड्स को री इन्वेस्ट करते हो। उन्होंने कई सारे डेटा से ये प्रूव किया है कि जो भी कंपनीज अपने इनकम को री इन्वेस्ट करती है अपने बिजनेस को और ग्रो करने के लिए, उनका स्टॉक प्राइस लॉन्ग टर्म में काफी ज्यादा बढ़ता है। और एज अ investor हमें भी सिर्फ हाई डिविडेंड पेइंग स्टॉक्स को नहीं चुनना चाहिए, बल्कि लॉन्ग टर्म में कोई कंपनी कितना आगे बढ़ सकती है उस पर फोकस करना चाहिए। अगर आपको डिविडेंड्स मिल रहा है तो उसे आपको खर्च नहीं करना चाहिए, हो सके तो उसे री इन्वेस्ट कीजिए और शेयर्स खरीदने में। अब आते हैं लेसन नंबर फाइव जो है value investing, economic and market trends. Author का मानना है कि आपको अंडर वैल्यूड स्टॉक्स को ढूंढना चाहिए, यानी वो स्टॉक्स जिस पर बहुत लोगों ने अभी इन्वेस्ट नहीं किया है, पर उस कंपनी की फ्यूचर ग्रोथ पोटेंशियल बहुत ज्यादा है और कंपनी फंडामेंटली भी बहुत स्ट्रांग है। और आपको किसी भी स्टॉक के लिए ओवर पे नहीं करना है, क्योंकि over valued stocks long term में रिटर्न्स अच्छा नहीं देती है। आपको करना है वैल्यू इन्वेस्टिंग, जिसके लिए आपको लॉन्ग टर्म ट्रेंड्स देखना पड़ेगा डिफरेंट सेक्टर्स का, जैसे रिन्यूएबल एनर्जी या टेक्नोलॉजी सेक्टर लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा हो सकता है कंपेयर टू एक कमोडिटी स्टॉक जो ऑयल बिजनेस में है। ग्लोबल ट्रेंड देखिए कि वो किस ओर जा रहा है और उसी का आपको फायदा उठाना है। तो ये था लेसन नंबर फाइव। अब आते हैं वीडियो के कंक्लूजन पर। Stocks for long run book में आपको बहुत ही इन डेप्थ रिसर्च देखने को मिलता है कि कैसे Stocks long term में सबसे बढ़िया वेल्थ जनरेटिंग एसेट है, इसीलिए ऑथर Jeremy Siegel ने यह कहा है कि आपको फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनीज में लंबे समय तक इन्वेस्टेड रहना है अगर आपको बहुत बढ़िया रिटर्न्स चाहिए तो। और साथ ही साथ अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाइड रखिए, यानी सिर्फ एक सेक्टर में इन्वेस्ट आपको नहीं करना है, मल्टीपल सेक्टर में इन्वेस्ट कीजिए और स्टॉक्स के साथ साथ आपको इंडेक्स फंड या ईटीएफ्स में भी इन्वेस्ट कीजिए। ये हेल्प करता है रिस्क को कम करने में। इस बुक की गोल्डन टिप यही है कि शॉर्टकट या क्विक प्रॉफिट में ना फंसे। आप इन्वेस्ट कर रहे हो बिजनेस में तो आपको लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव रखना है। अगर बिजनेस अच्छा करता है तो आपका स्टॉक भी अच्छा करेगा। आप चाहें तो इस बुक को अमेज़न से खरीद सकते हैं, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरी ये समरी पसंद आई होगी। आप ऐसे ही डिटेल समरीज के लिए आप मेरा YouTube playlist stock market book summaries को चेक कर सकते हैं। वीडियो कैसी लगी प्लीज आप मुझे कमेंट करके बताइए। अगर हो सके तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी इस वीडियो को शेयर कीजिए। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप Reading, कीप ग्रोइंग।